Moving on, now we are going to talk about कि कितने तरह की equation modulus के अंदर बनती हैं और इन इक्वेशंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। अब हम जो पहली equation यहाँ देख रहे हैं वो वो टाइप की equation है जिसके अंदर हमें इंटरप्रिटेशन करना होता है। तो इंटरप्रिटेशन की टेक्निक हमने पहले के रिकॉर्डेड वीडियोस के अंदर देखी थी, है ना। अब हम देखते हैं कि इसको रियल लाइफ क्वेश्चन के अंदर कैसे अप्लाई किया जाता है। तो हमारे सामने एक क्वेश्चन है that says that mod of two x minus five is equal to x minus one. तो आइए देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो पहला स्टेप हमको लेना पड़ेगा वो है कि इस मॉड को कैसे रिमूव करें। उस मॉड को रिमूव करने के लिए जो भी आपके मॉड के अंदर की वैल्यू है उसको आप नंबर लाइन के ऊपर प्लॉट कर सकते हैं। तो जो भी मॉड के अंदर था उसको आप इक्वल टू जीरो पुट कर दीजिए। अगर हम इसको जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू हो जाएगी फाइव बाई टू। तो मैं इस फाइव बाई टू को नंबर लाइन पर प्लॉट कर दूंगा। फाइव बाई टू से छोटी जो वैल्यूज होंगी वो हमारा केस वन हो जाएगा और फाइव बाई टू से बड़ी जो एक्स की वैल्यूज होंगी वो हमारा केस टू हो जाएगा। Let us try and draw these cases. अब अगर हम केस वन देखें तो हम क्या बोल सकते हैं इस केस के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर, कि x is smaller than five by two, ये केस लेते हैं। अगर x की वैल्यू फाइव बाई टू से छोटी है तो इस क्वेश्चन को आप कैसे देख सकते हैं? तो जब भी modulus आपको ओपन होगा that will open with a negative sign. तो हमने उस modulus को नेगेटिव साइन के साथ ओपन कर लिया। अब इसकी वैल्यू हो गई x माइनस वन के बराबर। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए जो बहुत ही आसान है। तो minus two x plus five is equal to x minus one. तो अगर हम x को सेम साइड लेके आएंगे तो minus three x will be equal to minus six और x will be equal to two. ठीक, अब हमें देखना है कि क्या ये इस इंटरवल के अंदर लाई करता है जो क्वेश्चन बोल रहा है। तो मतलब क्या टू एक फाइव बाई टू से छोटी वैल्यू है? तो जी हाँ, बिल्कुल एक छोटी वैल्यू है, तो ये एक एक्सेप्टेबल आंसर है। आगे मूव करते हैं। देखिए अब नेक्स्ट पार्ट के अंदर केस टू लेते हैं, है ना। और इस केस टू के अंदर हमने बोला कि x की जो वैल्यू है that is greater than equal to five by two. देखिए आप चाहे तो इक्वल टू का साइन स्मॉलर देन के साथ भी लगा सकते हैं, ग्रेटर देन के साथ भी लगा सकते हैं। मैं पर्सनली ग्रेटर देन के साथ लगाता हूँ क्योंकि कन्वेंशन मुझे ज़्यादा सूट करता है। जैसे ही मैंने इसको पुट किया तो अब देखो यहाँ पर modulus open with a positive sign, two x minus five is equal to x minus one. जैसे हम x को एक साइड लेके आएंगे तो x will be equal to five minus one, तो इसकी वैल्यू फोर आ गई। अब क्या फोर जो हमारी वैल्यू है वो फाइव बाई टू से बड़ी है, तो डेफिनेटली ये टू पॉइंट फाइव से बड़ी होती है, तो ये भी एक एक्सेप्टेबल आंसर है। तो मुझको दो आंसर्स मिले क्वेश्चन के अंदर, x equal to two and x equal to four. आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमें दिया हुआ है कि अगर x square minus x minus six का मॉड है और इसको अगर x plus two के साथ पुट कर दें तो आंसर्स क्या आएंगे। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए अगेन हम वही दो केस अज्यूम करेंगे जो हमने पहले किया था। तुम्हारा फर्स्ट केस हो गया whatever is inside the mod x square minus x minus six, ये greater than equal to zero होना चाहिए, है ना? अगर मैं इसको पॉजिटिव मान लूं तो इस केस के अंदर क्या होगा, the modulus will open with a positive sign, तो x square minus x minus six will be equal to x plus two. अगर हम x को एक साइड लेके जाएं तो x square minus two x minus eight will be equal to zero, है ना। और इस क्वाड्रेटिक को हम बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। अगर हम करें तो देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो अगर हम करते हैं तो मिलता है x, x will be equal to इसको लिख सकते हैं x minus four into x plus two equal to zero. हमें x की दो वैल्यूज मिली, x equal to four and x equal to minus two. अब हमको बस इतना चेक करना है कि इसमें से कौन सी वैल्यू है जो हमारे गिवन इंटरवल को सेटिस्फाई करती है। तो एक तरीका तो ये हो गया कि हम इंटरवल की वैल्यूज निकालें सॉल्व करके, दूसरा तरीका ये हो गया कि आप डायरेक्टली सब्सटीट्यूट करके चेक कर लें। तो अगर मैं फोर को सब्सटीट्यूट करूँ लेटर से, तो मैंने फोर जैसे ही पुट किया ऊपर वाली इनइक्वलिटी में, तो it became sixteen minus four minus six. You can see that it is greater than equal to zero, satisfy करता है। और दूसरी वैल्यू जो हमारी माइनस टू, अगर हम इसको सेटिस्फाई करेंगे तो देखिए अब क्या आता है। जैसे ही मैं इसको पुट करूंगा तो now this became four plus two minus six, ये भी है ना, अब ये भी greater than equal to equal to zero आ रहा है एक्चुअली, तो ये भी इक्वल टू जीरो है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि हमारी दोनों की दोनों वैल्यू ही इंटरवल को सेटिस्फाई करती है। अब आगे देखते हैं कि इसके केस टू को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो केस टू के अंदर अगेन अब हम क्या मानेंगे, केस टू के अंदर will assume the value of x square minus x minus six to be smaller than zero. इसको हमने स्मॉलर देन जीरो मान लिया। अगर मैं इसको स्मॉलर देन जीरो मानूंगा तो whatever is inside the mod will now open with negative sign. ये नेगेटिव साइन के साथ ओपन हो गया। अब जैसे हमने पहले सॉल्व किया था सिमिलर तरीके से हम इसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो if I simplified it is minus x square plus x plus six is equal to x plus two, ठीक है। और अगर हम सिंप्लीफाई करें तो it becomes minus x square plus four will be equal to zero, है ना, या x square will be equal to four. यहाँ से हमें एक्स की दो वैल्यूज मिली, that is plus two and minus two. तो हमारे पास ये दो वैल्यूज मिल गई। अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इनइक्वलिटी को चेक करना पड़ेगा। इनइक्वलिटी थी x square x minus six is smaller than zero. इसके अंदर वैल्यूज डाल के चेक कर लेते हैं कि क्या सेटिस्फाई कर रही है नहीं कर रही। तो let us first take two. तो जैसे मैं टू को पुट करूंगा तो ये हो गया four minus two minus six, और आप देख रहे हैं कि this is smaller than zero. तो मेरा x equal to two satisfy कर रहा है। अब दूसरी वैल्यू को देखते हैं माइनस टू। तो माइनस टू वैसे तो हम पहले भी चेक कर चुके हैं, लेकिन अगर हम इसमें चेक करेंगे तो देखते हैं कि क्या आंसर आता है। तो अगर हम देखें इसमें माइनस टू पुट करके तो it became four plus six minus six, this is coming out to be greater than zero. तो आप देख सकते हैं कि x की value minus two is not satisfying, तो x can not be equal to minus two. तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया और हमारे पास तीन आंसर्स आए। पहले केस से हमारे पास आंसर आया था x is equal to four and minus two, और दूसरे वाले केस से हमारे पास आंसर है x is equal to two. तो इस क्वेश्चन के हमारे पास टोटल तीन आंसर्स हो गए, माइनस टू, टू एंड फोर। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए हमको दो मॉड्स को रिमूव करना पड़ेगा। तो हम पहले अंदर वाले मॉड से स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए हमने बोला कि इसको पहले थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं। तो मैंने इसको इस तरीके से लिख लिया, है ना, is equal to two x plus four, है ना। और ऐसा लिखने के बाद अब मैं क्या करूंगा, पहला मॉड हटाने के लिए x की वैल्यू को greater than equal to four का मैं केस ले लेता हूँ। जब मैंने लिया इसके अंदर x is greater than equal to four, तो आप क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अंदर वाला जो modulus था that will open with a positive sign, so it becomes minus x plus four का mod is equal to two x plus four. जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए x is getting cancelled out, तो what we get is four is equal to two x plus four, और यहाँ से x की वैल्यू आप देख रहे हैं मुझे जीरो मिल गई। तो this is my first case, इसके करस्पॉन्डिंग मुझे आंसर मिलता है x इक्वल टू जीरो। अब आइए नेक्स्ट वाले पार्ट की तरफ मूव करते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम क्या अज्यूम करेंगे, हम बोलेंगे कि जो x की वैल्यू है that value of x is smaller than four. अब मैं स्मॉलर देन फोर मानूंगा तो मुझे क्या आंसर मिलेगा, तो अब now the modulus sign will actually open with a negative sign. तो अब हो गया देखो x plus x minus four का mod will be equal to two x plus four. अब जब मैंने इसको ऐसे लिख लिया तो मैं इसको सिंप्लीफाई कर सकता हूँ कि राइट टू एक्स माइनस फोर का mod is equal to two x plus four, ऐसा आ रहा है। तो इस modulus साइन को क्लियर करने के लिए देखिए अगेन मुझे दो केसेस इस केस के अंदर स्प्लिट करने पड़ेंगे फर्दर। वो दो केसेस कौन से हैं आइए देखते हैं। तो अब इस modulus साइन को क्लियर करने के लिए एक केस मुझे मानना पड़ेगा, अगर x टू से बड़ा होगा तो क्या होगा और टू से छोटा होगा तो क्या होगा। तो we are first case we are taking it is greater than two but smaller than four, क्योंकि मुझे इस मॉड साइन को क्लियर करना। अगर मैंने इस केस को ले लिया तो अब क्या हुआ, देखो ये जो modulus साइन था this open with a positive sign, और इसको सॉल्व करने के बाद आपको मिल रहा है minus four is equal to four, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इस, इस, इस ड्यूरेशन के इंटरवल की कोई भी वैल्यू हमको एक्सेप्टेबल नहीं होगी। अब आइए आगे चलते हैं। अब आगे हमने क्या बोला कि अगर x की वैल्यू टू से छोटी है फिर क्या होगा, है ना। X की वैल्यू अगर टू से छोटी है तब इंटरेस्टिंगली आप क्या होगा, ये जो modulus साइन होगा that will open with negative sign, so minus two x plus four will be equal to two x plus four, ऐसा हम लिख सकते हैं। जब आपने ऐसा लिखा तो आपको समझ आएगी देखिए फोर तो कैंसिल आउट हो गया और हमें एक वैल्यू मिली x इक्वल टू जीरो, है ना। वापस अपने आंसर्स की तरफ गौर फरमाते जो हमें मिले। अब पहले केस में हमें आंसर मिला था x इक्वल टू जीरो, लेकिन x की जो वैल्यू दे रखी थी फोर से बड़ी थी। Considering this, this is not an acceptable answer. दूसरे केस के अंदर अगर हम देखें तो हमको कोई सॉल्यूशन मिला ही नहीं, बिकॉज ये पॉसिबल ही नहीं था माइनस फोर फोर के बराबर हो। और थर्ड केस में हम कह रहे हैं कि अगर x दो से छोटा है उस केस में x इक्वल टू जीरो, तो this is a possible answer, ये एक्सेप्टेबल है। इसलिए इस केस का, इस क्वेश्चन का एक ही आंसर हो गया x इक्वल टू जीरो।